हेलो दोस्तों, मैं सुहाना दिल्ली से। तो गाइस आप देख सकते हैं ये मेरा प्लांट की हालत, ये शायद ज़्यादा पानी देने से ख़राब हो गया है और इसका नाम मुझे नहीं मालूम क्या नाम है। ये देखिए सारा काला पड़ गया ज़्यादा पानी देने से। तो इसको मैं अभी दोबारा से इसकी कटिंग लगा देती हूँ। तो गाइस इस प्लांट को अब मैं दोबारा से रिपोर्ट कर रही हूँ और देखिए इसमें क्या निकला है। ये जो प्लास्टिक की छोटी सी पोट सा नहीं होता जाली वाला, ये देखो वो निकला है। शायद इसी की वजह से ये प्लांट मर गया, क्योंकि इसके अंदर स्पेस मतलब बढ़ नहीं पाता और हो सकता है शायद ज़्यादा पानी देने के कारण भी ये प्लांट मेरा ख़राब हो गया। तो अभी मैं इसको अभी दोबारा इसको ऐसे ही लगा देती हूँ। और जो इसके अंदर मिट्टी थी ना, वो चिकनी मिट्टी थी, हार्ड वाली, जो कोलकाता के प्लांट में होती है, मैरून मैरून रेड कलर की। तो वो मैंने क्या करा, उसको ऐसे ही लगा दिया था, उसको निकाला नहीं था। तो कभी भी गाइस आप प्लांट लाओ ना, तो उस मिट्टी को निकाल के अपनी मतलब अच्छी सॉफ्ट मिट्टी में लगाओ। और जो इसमें वैसे तो मैंने इसमें प्ला इसमें पॉट में वैसे कोकोपीट वाला मिश्रण बना रखा है, खाद वाद अच्छी डाल रखी है, लाइट वेट वाली। बट गलती ये होगी मेरे से कि इसको मैंने उस चिकनी मिट्टी को निकाल के नहीं लगाया। और गाइस जो साइड में जो ये जगह खाली है, इसमें मैं पर्पल हार्ट के प्लांट लगाऊंगी, ताकि ये मर भी गया तो पर्पल हार्ट चलता रहेगा इसमें और अच्छा लगेगा। कोशिश तो यही है कि ये बच जाए प्लांट, क्योंकि ये काफ़ी महंगा भी मिलता है ये वाला प्लांट, ठीक है। और अभी मैं आपको पर्पल हार्ट की कटिंग लगा के भी दिखाती हूँ इसमें। तो मैंने पर्पल हार्ट बहुत अपने ग्रो कर रखे जगह जगह, तो मैं इसकी कटिंग ले लेती हूँ और इसको साइड साइड में लगा देती हूँ। अभी इसमें देखो एक लंबी स्टेम्प हो रही है लेगी सी, इसी एक तो मैं इसी में से ले लेती हूँ और इसके जो एक दो पत्ते हैं वो निकाल के बस इसको सिंपली गिरो करना है, ऐसे ऐसे ही इसको बस होल करके और इसको लगा देना है, ठीक है। और और थोड़ा जब आप स्टैम्प लगाते हो ना तो उसको थोड़ा पुश करके उसको गड्ढे मतलब उसको गड्ढे को हवा ना जानी चाहिए, नहीं तो आपकी कटिंग ख़राब हो जाती है। जो स्टैम्प के पास होल रह जाता है ना खाली। और देखिए मैंने जगह जगह ये देखो उसमें फ्लावर निकल रहा है। इसको हार्ट शेप में होता है, लाइट पर्पल कलर का। तो दो चार कटिंग में इसमें से भी ले लेती हूँ। लेगी सा हो रखा था। अगर आप इसको मतलब लेगी मतलब भूसी बनाना तो आप इसके ना ऊपर से कटिंग करते रहो तो ये भूसी बन जाता है। और बड़ा ही सुंदर प्लांट है पर्पल कलर का। जब ये भर जाएगा पूरा तो बहुत ही सुंदर लगेगा। और देखिए अभी इतना सुंदर लग रहा है, तब जब इसमें और ग्रोथ हो जाएगी तो और सुंदर लगेगा। तो मैंने कई मतलब काफ़ी कंटेनर में जगह जगह मैंने इसको ग्रो कर रखा है। तब मेरा मन करता है कहीं भी, कहीं से निकाल के कहीं भी शिफ्ट करती रहती हूँ। तो देखिए गाइस, ये मैंने पहले भी वीडियो में आपको दिखाया था कटिंग लगाना, तो मेरी ये सारी की सारी कटिंग सक्सेस हो गई है। आप देख सकते हो सारी कटिंग लग चुकी है। ये देखिए, ये मैंने तीन पोट में लगाई थी, एक एरी, एक पोट की, इस पोट की भी चल गई सारी कटिंग मेरी। ये देखिए इसमें फ्लावर भी आ रहा। और, और ये स्वीट पोटैटो वाइन की भी कटिंग थी इसमें, ग्रीन और मतलब डार्क पर्पल। और देखिए इसमें भी सारी की सारी कटिंग हमारी सक्सेस हो गई है। तो गाइस आप भी ऐसे कटिंग लगा सकते हैं। और अब तो बारिश का मौसम भी आने वाला है, तो आप मतलब अपने प्लांट को मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो गाइस अभी हम और थोड़ी सी कटिंग लगा लेते हैं इस प्लांट में से लेके। ये जो मेरा वाइट डाइंथस का प्लांट है, इसकी कटिंग ले लेती हूँ मैं, एक दो। थोड़ा ये लंबा जा रहा था, ले लंबा लंबा अच्छा नहीं लगता, बूसी रहे तो प्लांट बड़ा सुंदर दिखता है। तो मैंने सोचा जो जो स्टैम्प इसकी लंबी हो गई इसकी कटिंग इसी में लगा देती हूँ, लगे आती। तो ये देखिए थोड़े पत्ते इसके निकाल के आप बस, मैं तो इसी पोट में लगा देती हूँ ताकि ये भरा भरा हो जाए। ये देखिए मैंने लगा दिया इसमें, और थोड़े दिन में इसमें फ्लावर भी आ जाएंगे। और गाइस अभी तो मैं और कटिंग लगाना दिखाऊंगी आपको, बताऊंगी, क्योंकि बारिश का मौसम लगने वाला है।
रोज़ कटिंग और गुलदावरी की। ये देखिए मैं सोच रही थी इसमें बीज सीड्स मतलब पक चुके हैं तो सोच रही थी इसी में बिखेर दूँगी ताकि इसमें प्लांट और हो जाए। और एक कटिंग और ले लिए मैंने, इसके भी नीचे से थोड़े से पत्ते निकाल दो और इसको भी मतलब इस, उसी पोट में लगा देती हूँ। तो गाइस ये बड़ा हार्डी प्लांट होता है और खूब मतलब सालों साल चलता है। और इसको बस इस, इसका थो, थोड़ा सा काम ये है कि इसको इसकी पिंचिंग बहुत करनी पड़ती है। अगर आप पिंचिंग नहीं करोगे तो ये लेगी सा हो जाएगा। और ये देखिए ऐसे सूखे सूखे प्लांट आप काटते रहो तो बुसी रहता है और न्यू न्यू स्टैम्प निकलती रहती है ताकि इसमें अच्छे खूब भर के मतलब प्लांट आए। वैसे तो इसमें मतलब सर्दियों में फ्लावरिंग ज़्यादा करता है, लेकिन अभी मेरे सर्दी गर्मी दोनों होता है, लेकिन ज़्यादा सर्दी में फ्लावर देता है ये। तो गाइस ये वीडियो मेरी आपको अच्छी लगती है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नमस्ते।